पश्चिम बंगाल के कॉलकता में सरकारी आरजिकर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर से रेप और हत्या के कातित आरोपी संजयराय के बारे में जो जानकारी सामने आई है वो बहुत चौकाने वाली है आरोपी की चाय शादिया हो चुकी है जिसमें तीन पत्निया उसे दुर्यवार के कारण उसे अलग हो चुकी है जबकि चौती पत्नी की पिछले साल कैंसर से मौत हो गई थी सुत्रों की रिपोर्ट के मुताबिक आरोपी संजय के पड़ोसियों ने पताया कि रोज रात को देर से वो घर आता था अधिकतर नशे में रहता था नशे और दुर्यवार के कारण उसकी पत्नियों ने भी उसे छोड़ दिया आरोपी संजय के खिलाब वी एनेस की धारा 64 बलतकार और 103 अध्य जैसे गंबीर धाराओं में अफ़यार दर्ज किया गया है आरोपी को गिरफतार करने के बाद अदालत में पेश किया गया जिसके बाद उसे तेवी सगस्तक पुलिस हिरासत में बेश दिया गया है गटना को गंबीरता से लेते हुए पश्चिम बंगाल की मुख्य मंतरी मम्ता बैनर जी ने कहा कि उनकी सरकार आरोपियों के लिए मौत की सजा की मांग करेंगी उन्होंने अधिकारियों से ये सुनिश्चित करने को कहा है कि मामले की सुनवाई फास्ट्रेक कोट में की जा झाल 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 झाल